असलाम अलेकुम गाइस मैं उनिसार अली और आप देख रहे हैं स्पेन पार्किस्तान दा यूट्यूब चैनल अप स्पेन.com.pk तो गाइस आज स्मार्टफॉन के अन्बॉक्सिंग और इसका फसल दो कम करेंगे वह है टेक्नॉप और वियर फोग्स मैं आपको बताता चलूँ कि यह पाकिस्तान के मार्किर में दो वे इंडेंस में लॉच हुआ हैं एक 3GB 32GB के साथ जिसके प्राइस 18,000 है दूसरा 4GB 128GB के साथ जिसके प्राइस 26,000 है तो चलिए देखते हैं कि इसके फीचर क्या दिए गए हैं बोक्स पे यह मिलता है 7-inch screen के सा तो और 6,000 mAh बैटरी दी गई है इस पे 13MP का AI Quad Camera और Dual Studio Speaker है तो चलते हैं मोबाइल के अन्बोक्सिंग की तरफ सील को हमने अलड़ी ओपन किया हुआ है बोक्स ओपन करते है तो पे हमें मिलता है तो मोबाइल को ओपन दगा हुआ स्पैसिफिकेशन स्टीकर मोबाइल को साइ एक सेफ्टी इंफर्मेशन बोक है टेकनो अपने कस्टमर्स को देता है स्पैसिली 13 मांथ की मोबाइल ररंटी एक गाइड़ बोक है और यह एक बैक सेरी कॉन प्रटक्टिव केस यह एक नॉर्मल यूएसपी केबल है दो अपर का अडप्टर दिया गया है और एक और जलते हैं डिवाइस की तरफ डिवाइस के स्टिकर्स को रिमूब कर देते हैं बैक साइड से भी मोबाइल का डिजाइन बहुत ही मेजिंग है इसमें कुछ डाइग्मला शेड्स दी गए हैं जो कि बहुत बेहतरी लग रहे हैं इस यू कें सी गईज यह जो हमारे पास क कोस्मिक शाइन यानिका ब्लू कर इसमें दो कर दिये गए हैं फोन के डिजाइन की बात की जाए तो बैक साइड पर क्वार्ड केमराज दी गए हैं और साथ में फॉर फ्लेश लाइट इसके इलावा एक फिंगर बेंड संसर दिया गया है और में पावियर की ब्रैंडिंग की गई है जब्के बॉटम पर टेक्नो का लोगो दिया गया है राइट साइड पर वोल्यूम डोकर है और पावर का बटन जब्के लेफ्ट स्थ पर दी गई है और इसके इलावाए गुगल असिस्टट का बटन दी गया है सिम पोर्ट की बात करें तो इसमें दो सिंके सांस साथ एक Micro SD Card भी आप यूज कर सकते हैं निचे वाली साइट पर एक स्पीकर देखने को मिलता है और साथ में चार्टिन पोर्ट है हेड़फोन जैक है और एक Microphone मुबाल के डिस्प्ले की बात की जा तो इसमें एक सेवन इंचिस का बिक डिस्प्ले यूज किया गया है जब कि आज तक किसी भी ब्रेंड ने इतना बड़ा डिस्प्ले किसी भी मुबाल के अंदर रहें डाला यू कें से यह एक फैबलेट है और वह भी 18,000 के बजट क अंदर ऐसी डिवाइस ऐसा बड़ा डिस्प्ले इंपॉसिबल सी बात है इसके फ्रेंट केमरा की बात की जाए तो यह डूर डूप नरुश कैमरा दिया गया है जो के आट मेगा पिजल का है इसके इसके साथ दो फ्लेश लाइट दी गई है जो कि आपके सेलफी के लिए य एक Depth Sensor दिया गया है जो के 2 Megapixel का है और एक Micro Lens दिया गया है जो के 2 Megapixel का है इसके इलावा एक AI Lens दिया गया है मॉबाल के फुल रव्यू के अंदर हम आपके लिए लाएंगे इसके कैमरा के कुछ शोर्ट जिससे के लिए वो पाएगा इसका कैमरा कैसा है और टेक्नो प आपको लाइड यूज है तो यह आपको चार्ज दिनकी बैटरी भी देशकते हैं क्योंकि इसका अड़ाप्टर दो अंपेर का है जो के 18 वार्ट सपोर्ट करता है तो इसलिए यह मुबाइल और मॉस्ट इन से 4 घंटे फुल चार्ज होने में लेगा मैं आपको यह रिक्मे क्योंकि बात करें तो 2.0 GHz और क्वार्ट को परसेसर दियता है Android 10 के साथ आता है यह मुबाइल इसमें फिंगर्परिंट सेंसर के हिलावा फेस अनलोग की ऑप्शन भी दी गई है मुझे फिंगर्परिंट सेंसर के बिजा है फेस अनलोग क्या उप्शन बैटर लगा कि इस लाइक आप मुबाइल पर मुवीज यह नेट्फिक्स वियर आप यूज कर रहे हैं तो इस पर आपको इजी ली क्लिए साउंड मिलेगा एक लाउड साउंड मिलेगा मुबाइल के दोनों साइट पर स्पीकर है तो चलिए आज के रिवीव को कॉंक्लूड करते हैं टेक्नो इंच का एक बिक डिस्प्ले 6,000 mAh की बैटरी जो चलेगी आपकी तीन से चार दिन तक दूवल स्टीडियो स्पीकर्स और AI क्वाड कैमरा सैटप यह बहुत ही वैलवेबल पैकेज है बहुत ही अच्छा पैकेज है मेरे क्याल में जो कि टेक्नो आपके लिए लेके आया है 13,000 की प्राइस के अंदर वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लेज लाइक और शेर करना मत भूलिएगा पेज को सब्सक्राइब करिएगा और इंग बेल आइकन पे क्लिक करें ताके आपको नेक्स्ट राइम हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आजाए अब तक के लिए इत